सो हेई कैसे हैं आप सब 25 वरे की प्रिम मार्केट रिपोर्ट में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत हैं सबसे पहले देखेंगे निफ्टी और बेंग निफ्टी ने क्या हाल चाल थे FIIDI ने क्या बाइसल किया हुए उनकी इंडेक्स और अपसेंस के अंदर क्या पोजिसेंस हैं हमें टोपर्स और लोजर को समझना होगा कुछ इंपोर्टन निउस के बारे में डिस्कुसन करेंगे हम देखेंगे कि पूरे वर्ल्ड मार्केट फिलाल क्यास हो कर रहे हैं हमारे पास अभी के लिए गिफ्ट निफ्टी ओल की मोमेंट कैसी है आज की इवेंट कौन से कौन से इंपोर्टन है और फाइनली टेकनिकल एनलिस के साथ पूरे वीडियो को खतम करेंगे तो चलो ज़्यादे बात ना करते हैं स्टाइट करते हैं सबसे फेले देखो निफ्टी एक बार के लिए डीप लगाने की ट्राइक ही लेकिन दस बजे डियाई ने आकर के जबर्दस बाइंग किया और पूरे दिन फिर उपर रखा था सेम वे में बैंक निफ्टी खुलते ही 600 से अल्मोस्ट साड़े तिन सो तक आ गया लेकिन फिर जाते जाते पूरे दिन बाइंग ही हुई है FII ने आकर के 700 करोड का माल बेचा हुआ था जबकि DII ने 4500 करोड की बाइंग किये अब Totally Options का डेटा देखो अगर आप ध्यान से देखो कि तो प्रो हमारे पास अभी भी जबर्दस बूलिस है लेकिन सामने FII हमारे पास बीरिस हो चुके है और रेटेलर्स के पोजिसन दोनों ही मिक्स से बहुत ही लाइट है यह मुझे बहुत अच्छी बात लग रही है कि रेटेलर्स अभी कुछ भी ज़्यादा केरी फोरवर्ड करके नहीं जा रहे हैं इसलिए मार्केट के अंदर बहुत ड्रास्टिक मॉव्मेंट देख़कोंने मिल रही है लेकिन अगर आप ध्यान से देखो ना तो 2-3 दिन से उप्षण सेलर को बहुत पैसा मिला हुआ है धना दन पैसा मिल रहा था ओप्सन सेलर को तो आज या कल हमारे पास आप्शं बायर का दिन होने बाला है तो अगर आप आप आप्शन सेलिंग करते हो मैरी तरह तो थोड़ा सबर करके करना, आपने देखा होगा कि आपको Friday को भी अच्छा पैसा मिला होगा, Monday, Tuesday, दोनों दिन हमारे पास, sorry, Monday को भी अच्छा पैसा मिला था, तो आप Tuesday को थोड़ा problem हो सकता है, यस, देखो और कहां से clear हो रहा है, अगर आप options के data देखो तो 25,000 करोड के options ब तो वो next expiry के लिए उन्होंने साइद बेचे होंगे, remaining के लिए देखो तो दोनों जगे, nifty और bank nifty में sell off है, हाला कि fin nifty के अंदर options की buying है, तो यह मुझे थोड़ा परिसान कर रहा है, और परिसान ही यहां से भी आ रही है कि 7 करोड यहां पे, index के future buy क्यों है, लेकिन इससे उसमें कुछ उपर नीचे हो सकता है, सेक्टर वैस देखो तो 27 स्टोक अप थे, 23 डाउन थे, जिसमें government के अइंक और आईटी यह दोनों डाउन थे, बाकि auto, fmcg, pharma, सब कुछ अप था, ग्रेजिम आदिते बिल्ला की कंपनी है, वो 3% उपर पागी होई थी, बजाज फाइनांस उपर था, अगर आज भी बजाज फिन सब और फाइनांस उपर रहते हैं, तो फिन निफ्टी में positivity होगी, कॉल इंडिया नेगेटिव न्यूस के चलते डाउन था, L&T, SBI हो सब कुछ, कॉल इंडिया की नेगेटिव न्यूस देखो तो, वहाँ पर इयोक्षन का प्रीमियम से लेकर के कुछ पंगा था, उनके जेर्मेन ने एक दो बाते खराब बोल दी तो गिरना था, अब यह न HDFC बेंक का चार्ट है, FTSC इंडेक्स के अंदर रिबेलेंसिंग हो रही है और वहाँ पर HDFC को हटाया जा रहा है, मलब यह यह यूरोप की एक इंडेक्स है, वहाँ पर रिबेलेंसिंग के चलते है, HDFC में हमारे पास सेलोफ आया था, अगर आज वन वे मुमेंट देनी है, अपसाइड, तो HDFC के अंदर बाइंग होनी चाहिए, अब यह कुछ और इंपोर्टन्ट कंपनीज है जिसको FTSC में एड करने वाले हैं, तो इन सब में भी आपको जबरदस मुमेंट देखने को मिल सकती है, ITC से रिल्टेड एक positive news है, वहाँ पे जो bank of America है, उसको लेकर के माना जा रहे हैं कि कुछ stakes वगेरा वो purchase करने वाले हैं, तो यहाँ पे recovery हमको देखने को मिली थी, यह मन्त वाइस देखो तो बहुत ही down, 10% down है एक मन्त में, लेकिन आने वाले दिनों में उपर जाने की chance है, bullish ही चल रहा है, तो गलती से भी sword की मत सोचना, yes, Asian market हमारे पास mix है, देखो, यहाँ से negativity आ रही है, Hong Kong एक negative है, China पूरा bullish है, sorry, जबकि Australia, South Korea, यह सब भी negative है, European market mix to positive है, कोई tension लेने वाली बात नहीं है, American market तो बाद नहीं था, तो यहाँ पर देखने का कोई sense नहीं बनता, यह सब कुछ as it is रहने दो, इंडिन एडिया इस भी नहीं develop होगे, इन सब को देखना नहीं है, क्योंकि वहाँ पर holiday था, Dow future को देख सकते हैं, जोकी 60 point down दिखा रहा है, गिफ निफ्टी, जवर्दस flat खुलेगा, oil के अंदर जुकेगा नहीं साला, बढ़ते ही जा रहा है, yes, आज देखू USA का FMC के minutes आने वाले हैं, और दो बज़े बास, sorry, आज का देखेंगे तो Australia की minutes होगी, उनकी जो reserve bank होगी, उनकी minutes आएंगी, केनेडा का inflation rate होगा, यह दो important data है, yes, technically अभी भी bullishness ही है, all time high लगा चुका है, आज हो सकता है कि और gap up खुले, तो फिर continue buying होने के में doubts हैं, देखते हैं कि क्या होता है, गिफ Nifty लेकिन, sorry, bank Nifty यहाँ पर बड़ा सा W बनाया हुआ है, तो एक बार के लिए यहाँ पर breakout हो रहा है, तो आराम से 400-500 point जाना चाहिए, लेकिन HDFC के बेना जाना का possible नहीं लगता है मुझे, तो अगर आज HDFC में buying हो रही है, तो बिंदा साब Fin Nifty में buy कर सकते हैं, यहाँ पर देखो call और put दोनों भर-भर के write हुए है, जबरदस put writing भी है और जबरदस call writing भी है, तो आज यह कोई भी एक side moment देने लगे, तो फिर पीछे मुड के मत देखना क्योंकि सारो लोगों के stop loss हंट होंगे, मानलों कि वो उपर के और भाग रहा है, तो यह सब call writers हो सकते हैं, तो दोनों side आज moment मिल सकते हैं, देखना होगा कि HDSB bank कैसे कर रहा है, चेंज इन OI में भी देखो call writing के number बड़े हुए है, और call writing किसे ने क्यों ही है, FIS में, तो यहाँ पर दिक्कत है, fine, that's all अन्थ वीडियो, please like and subscribe, अगर पहली बार आए हो तो subscribe कर लो, आते र सामत करों, thanks a lot.